Taliban, आईएसआईएस, खून खराबा, सामूहिक हत्याएं, अत्याचार, क्या है इसका रहस्य? कहां से आता है सब? कौन सुलझाएगा? कैसे एक इंसान सैकड़ों लोगों को मारने लगता है धर्म के नाम पर या कोई भी बहाने से? आज इसका बताऊंगा मैं रहस्य, अनसुना अनजाना, दिल थाम करके बैठिए। नमस्कार, मैं हूं आचार्य कल्कि कृष्णन्। पिछले तीस सालों से, पैंतीस सालों से मैं ज्योतिष का व्यवहारिक रूप से, गहन रूप से अध्ययन कर रहा हूं, अध्यापन कर रहा हूं और जीवन में व्यवहार में ला रहा हूं। कई बड़े-बड़े गैंगस्टरों के, जिन्हें आप माफिया भी कह सकते हैं, उनकी भी कुंडलियां देखने का मौका मिला। पढ़ाते समय हिटलर की भी देखी, सामूहिक हत्याओं करने वालों की भी देखी और उस गुत्थी तक पहुंचने का प्रयास किया कि ऐसा व्यक्ति कैसे हो जाता है कि वह लोगों की सामूहिक हत्याएं करने लगता है, लोगों पर अत्याचार करने लगता है। वह मनोवृत्ति कहां से आती है? और जैसे एक विज्ञान में शोध किए जाते हैं, ऐसे जब देखते देखते और जहां संभव हो पाया उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि देखने का, तो एक बहुत ही कॉमन सा फैक्टर निकल के आया कि ऐसे मनोवृत्ति वाले जो भी व्यक्ति पैदा हुए, गर्भकाल में उनकी माताएं बहुत ज्यादा तनाव में थी, बहुत ज्यादा तनाव में थी, यातना में थी, दुख में थी, कष्ट में थी, उलझनों में थी। और ये बातें उनकी माताओं से फोन करके भी मैंने निश्चित किया। जो लोग ज्योतिष जानते हैं वह यह बात जानते हैं कि कुंडली के चतुर्थ भाव से, चंद्रमा की स्थिति से ये चीजें देखी जा सकती। माँ की क्या स्थिति थी परिवार में, घर में, उस संतुलन में, सत्ता के संतुलन जो एक परिवार, सामूहिक परिवार या जैसा भी परिवार था, उस व्यक्ति के पिता के सामने माँ की क्या स्थिति थी, पिता के माँ बाप के सामने माँ की क्या स्थिति थी, सामाजिक स्तर पर मां की क्या स्थिति थी और वह कैसा महसूस कर रही थी। जो गर्भकाल में बच्चा रहता है वो सारी भावनाएं धीरे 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 आनुवंशिक रूप से उस बच्चे के अंदर इनबिल्ट होने लगती है, समाहित होने लगती है। वो नौ महीने तक वह यातना, वो तड़प, वो वो क्रोध, वो विवशता सारी की सारी बच्चे में चली जाती है, वो गुस्सा, वो बेबसी। और फिर एक कोई जो बच्चा पैदा होता है उसको अगर उपयुक्त वातावरण मिल गया, उस गुस्से वाला, वो विवशता वाला, वो फ्रस्ट्रेशन वाला, फिर कोई तालिबानी ही पैदा होता है, आईएसआईएस वाला ही पैदा होता है, कोई आतंकवादी ही पैदा होता है। आइए, मेरा प्रबल विश्वास हो गया है कि इतनी ज्यादा कुंडलियां मैंने देखी, इतनी ज्यादा कुंडलियां देखी मैंने, और बार-बार बात करके जहां मौका मिला मैंने कहा कि अपनी मां से बात कराइए। माओ ने बताया, हाँ जी ऐसा था, बहुत अत्याचार हो रहे थे मेरे ऊपर, बोलने की हिम्मत नहीं होती थी, पिटती थी मैं, छोटी छोटी बात पर डांट खाती थी, जानवरों की तरह व्यवहार होता था। क्या सबक मिलता है इससे हमें? है तो ज्योतिष की बात, लेकिन हमें क्या सबक मिलता है? अगर आप चाहते हैं कि आपके समाज में कोई तालिबानी न पैदा हो, कोई ISIS वाला पैदा न हो, कोई आतंकवादी पैदा न हो, अपने घर की औरतों की इज्जत करना सीखिए, सम्मान दीजिए उनको। भारतीय ग्रंथों में, हमारे प्राचीन ग्रंथों में इस बात का बड़ा स्पष्ट रूप से वर्णन है कि गर्भकाल में माता के साथ कैसा व्यवहार किया जाए, कैसा वातावरण रखा जाए। आयुर्वेद में कहा गया है गर्भवती माता द्विहृदय होती है, मैं दो हार्ट हो जाते हैं, उसकी भावनाएं उछलने लगती है, उन भावनाओं का ध्यान रखिए। लेकिन जिन परिवारों में, जिन समाजों में, जिन धर्मों में, जिन राष्ट्रों में उन माओ का अपमान होता है, उनकी भावनाओं को कुचला जाता है, वहां फिर तालिबानी ही पैदा होते हैं, वहां ISIS वाले ही पैदा होते हैं, वहां आतंकवादी ही पैदा होते हैं। और फिर वो क्या करते हैं? समाज पर बोझ बनते हैं, तकलीफें पैदा करते हैं। वह जो आनुवांशिक गुस्सा उनको मिला, फ्रस्ट्रेशन मिला है, वो सबके लिए, पूरे समाज के लिए उत्पीड़न का काम करता है, तकलीफ देता है। क्या चाहते हैं आप? एक जिम्मेदार नागरिक पैदा हो आपके समाज में, या तालिबानी पैदा हो, आतंकवादी पैदा हो?
सीखिए, ये ज्योतिष का फार्मूला है, ज्योतिष का सूत्र है, एक ज्योतिषी बता रहा है, लेकिन एक जिम्मेदार मानव भी बता रहा है, एक जिम्मेदार नागरिक बता रहा है। देखिए अपने समाज में और जिस भी सम, आपके जान ज्ञान में महिलाओं का अपमान हो, आगे बढ़िए, उसको रोकिए। आप एक आतंकवादी को पैदा होने से रोकेंगे, एक आतंकवादी को पैदा होने से रोकेंगे। इससे बड़ी सेवा कुछ भी नहीं हो सकती है, कुछ भी नहीं हो सकती, कुछ भी नहीं हो सकती। नमस्कार।